मैं अभी गर्ब गुरुह में इश्वरिय चेतना का साक्षी बनकर आपके सामने उपस्थित हुआ हूँ कितना कुछ कहने को है लेकिन कंठ अवरुद्ध है मेरा शरीर अभी बीस पंदित है चित अभी भी उस पल में लीन है हमारे राम लला अब टेंट में नहीं रहेंगे हमारे राम लला अब इस दिव्य मंदिर में रहेंगे मेरा पक्का विश्वास है अपार स्रद्दा है कि जो गटित हुआ है इसकी अनुहूती देश के विश्व के कोने कोने में राम भक्तों को हो रही होगी ये च्छान अलवकिक है ये पवित्रतम है ये माहोल ये बातावरं ये उर्जा ये घड़ी प्रबूस्री राम का हम सब पर अशिरवाद है 22 जनवरी 2024 का ये सूरच एक अध्भूत आभा लेकर आया है 22 जनवरी 2024 ये कैलेंडर पर लिखी एक तारीख नहीं ये एक नए काल चक्र का उद्गम है राम मंदिर के भूमी पुजन के बात से प्रती दीन पुरे देश में उमंग और उत्सा बढ़ता ही जा रहा था निर्मान कार्य देख देश बास्यों में हर दिन एक नया विस्वास पैदा हो रहा था आज हमें सदियों के उस धैर्य की धरोहर मिली है आज हमें स्री राम का मंदिर मिला है गुलामी की मानसिक्ता को तोड़ कर उठ खड़ा हो राष्ट अतीज के हर दौं से होंसला लेता हुआ राष्ट ऐसे ही नव इतिहास का स्रजन करता है आज से हजार साल बाद भी लोग आज की इस तारिक की आज के इस पल की चर्चा करेंगे और यह कितनी बड़ी राम कृपा है कि हम सब इस पल को जी रहे हैं इसे साक्षाद गटीत होते देख रहे हैं आज दिन दिशाएं दिख दिगंत सब दिव्यता से परिपूर्ण है यह समय सामान्य समय नहीं है यह काल के चक्र पर सर्वकालिक शाय से अंकित हो रही अमीट समृती रेखाएं है साथियों हम सब जानते हैं कि जहां राम का काम होता है वहां पवन पुत्र हनमान अवश्य विराजमान होते हैं इसलिए मैं राम भक्त हनमान और हनमान गटी को भी प्रणाम करता हूँ मैं माता जान की लक्षपन जी भरत सत्रुग्ण सब को नमन करता हूँ मैं पावन अयोध्यापुरी और पावन सर्यु को भी प्रणाम करता हूँ मैं इस पल दैविय अनुभव कर रहा हूँ कि जिन के आशिरवात से ये महान कार्य पूरा हुआ है वे दिव्य आत्माएं वे दैविय विभूतियावी इस समाएं हमारे आश पास उपस्तित है मैं इनसे भी दिव्य चेत्राओं को भी कृतग्यता पुरवग नमन करता हूँ मैं आज प्रभूस्री राम से छमा याचना भी करता हमारे पुर्शार्थ हमारे त्याग तपस्या में कुछ तो कमी रह गई होगी कि हम इतनी सदियों तक ये कारिय कर नहीं पाए है आज वो कमी पूरी हुई है मुझे विश्वास है प्रभू राम आज हमें अवश्य शमा करेंगे मेरे प्यारे देश्वासियों त्रेता में राम आगमन पर पुझ्य संत तुल्शिदाज ने लिखा है प्रभू बिलो की हर्फे पुरबासी जनित वियोग बिबत्ति समनासी अर्थात प्रभू का आगमन देकर ही सब अयोध्यवासी समगर देश्वासी हर्थ से भर गए लंबे वियोग से लंबे वियोग से जो आपत्ति आई थी उसका अंत हो गया अंत हुआए है अंत हुआए है यस्ता अंत हुआए है यस्ता अंत हुआए है लंबे वियोग से जो आप झाए भर गए